नमस्कार दोस्तों, welcome to Net Diksha. So दोस्तों, आपके फोन के, आपके एंड्रॉइड फोन के Power Button गलती से या फिर आप जानबूझकर जैसे ही दो बार दबाते हो, प्रेस करते हो तो immediate emergency SOS number dial होने लगता है। जैसे कि 100 हो सकता है नंबर, 112 हो सकता है, 101 हो सकता है, 900 हो सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है जो Emergency SOS जिसको सेव आवर शिप बोलते हैं, ये नंबर हो सकता है। और अगर आप इससे परेशान हो गया हो, अगर यूट्यूब में इसके बारे में आप वीडियो सर्च कर रहे हो कैसे इसको डिसेबल करना है, तो आप सही जगह पे आए हो। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट अपने फोन पे इसको डिसेबल करके बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। आप मुझे कुछ हेल्प करना चाहते हो इस चैनल को ग्रो करने के लिए तो thanks button को प्रेस करके आप मुझे हेल्प भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो दोस्तों, मैं आपको लेके चलता हूँ अपने फ़ोन में और आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा फ़ोन है, मैं setting में जा रहा हूँ, setting में जाके दिखा रहा हूँ। मेरा फ़ोन में जो है 112 का प्रॉब्लम है। ये दो बार Power Button प्रेस होते ही ये 112 में कॉल होने लगता है। देखिए ये मेरा Realme 5 फ़ोन है। setting में जाके मैं अबाउट में जाके आपको दिखा रहा हूँ, ये Realme 5 फ़ोन है मेरा। तो दोस्तों मैं आपको लेके जाता हूँ, बैक करता हूँ और setting में लेके जाता हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखा दूंगा। अभी प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे जाना है, बेसिकली प्राइवेसी में लेके जाता हूँ। और ये जो 112 नंबर है ना, इसको आप डिलीट आसानी से नहीं कर सकते, मतलब यूजुअली आपको वहाँ पे डिलीट का ऑप्शन नहीं दिखेगा। तो देखिए यहाँ पे प्राइवेसी में आ चुके हैं। प्राइवेसी में आने के बाद Emergency SOS में आना है। Emergency नंबर नीचे दिख रहा है, वहाँ पे टैप करना है। तो जैसे ही टैप करेंगे तो आपको दिखेगा Emergency नंबर 112। तो यहाँ पे ऐड तो आप कोई भी नंबर कर सकते हो, आपका फैमिली मेम्बर का किसी का भी नंबर आप ऐड कर सकते कर सकते हो या फिर किसी का भी कर सकते हो। एक्चुअली ये सेफ्टी पर्पस के लिए दिया गया है, बट ये कई बार सरदर्द भी क्रिएट करता है। तो देखिए जैसे आप ऐड नंबर में क्लिक करेंगे तो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट वहाँ पे शो होगा। आप वहाँ पे इसका सामने ब्लू टिक लगा के ऐड में क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऐड हो गया। मैं एक नंबर ऐड कर लिया, बट वो नंबर का आगे एक रेड कलर का सर्कल दिख रहा है, इससे हम इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो देखिए डिलीट भी हो गया, पर Emergency नंबर 112 जो है ना, ये डिलीट नहीं होता है। जैसे ही Power Button दो बार प्रेस होता है तो ऑटोमेटिकली जो है 112 में कॉल जाने लगता है। और मेरा ये देखिए अनलॉक हो गया। जैसे ही दो बार मैं Power Button प्रेस किया, देखिए Emergency SOS। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा जाएगा दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा ज़रूर।
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। आपको एक कंप्यूटर का ज़रूरत पड़ेगा इस काम को करने के लिए। तो अपना कंप्यूटर में आने के बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ गूगल
क्रोम ओपन कर लिया है और गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आके एक मतलब ये download S D K platform tool file आपको डाउनलोड करना होगा। ये लिंक जो है मैं आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, कोई चिंता मत करो। ये, ये लिंक जैसे ब्राउज करोगे तो यहाँ पे सीधा आ जाओगे। आने के बाद अगर आप विंडो का कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो तो आप पहले वाला फाइल, अगर आप मैक यूज़ कर रहे हो तो ये वाला फाइल नीचे वाला, और अगर आप लिनक्स यूज़ कर रहे हो तो आपको ये वाला फाइल डाउनलोड करना होगा। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला एक विंडो आ जाएगा, इसको नीचे स्क्रॉल करें और इस तरीके से क्लिक करके यहाँ से फाइल डाउनलोड करें। मैंने ऑलरेडी कर लिया तो मैं दोबारा मेरा डेटा खर्चा करना नहीं चाहता हूँ। मैंने आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे मेरा, कहाँ पे रखा हूँ मेरा फाइल। ये ए डी बी करके एक मैंने फोल्डर बनाया डेस्कटॉप में। देखिए ये फाइल है five five one one K B का। तो इसको डाउनलोड करने के बाद इसको इस तरीके से राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here में क्लिक करना है, मतलब फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है। जैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे इस तरीके से एक फोल्डर निकल के आएगा। फोल्डर ओपन करेंगे तो ये सारा फाइल आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। तो दोस्तों यहाँ पे एक्सट्रैक्ट होने के बाद आपको जाना है आपके मोबाइल फ़ोन में। तो चलिए मैं आपको अपना मोबाइल फ़ोन में लेके जाता हूँ और अपना मोबाइल फ़ोन को डेटा केबल से, मोबाइल फ़ोन को डेटा केबल से लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है और कनेक्ट करके यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आपको एनेबल करना होगा। मतलब बेसिकली आपको यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन एनेबल करना होगा और वहाँ पे यूएसबी डिबगिंग एनेबल करना होगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल फ़ोन देखिए Realme 5 कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट करने के बाद अभी फ़ोन में जाएंगे, सेटिंग में जाएंगे, कुछ चेंजेस करेंगे, वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना फ़ोन में आ चुका हूँ। फ़ोन में आने के बाद आपको जाना है यहाँ पे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे जाना है। एडिशनल सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन को आ, क्लिक करना है। अगर आपके डेवलपर ऑप्शन नहीं ऑन है तो आपको क्या करना है, आपके फ़ोन के अबाउट सेक्शन में जाना है। कहाँ गया about section? Okay, about section में जाना है और अबाउट सेक्शन में जाने के बाद आपके फ़ोन के जो बिल्ड वर्जन है ना, यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सात बार तरीके से टैप करना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करेंगे अपना जो है डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो डेवलपर ऑप्शन कहाँ पे दिखेगा, आपको जाना है एडिशनल सेटिंग पे। एडिशनल सेटिंग पे जाने के बाद डेवलपर ऑप्शन पे जाना है। ये डेवलपर ऑप्शन तो अभी ऑन होगा। डेवलपर ऑप्शन जाने के बाद आपके फ़ोन को आ, क्या डेटा केबल से कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करें। कनेक्ट करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग पे जाके ये ऑन कर देना है यहाँ पे। उसके बाद और एक चीज़ ऑन करना है, वो ये है ये वेरीफाई ऐप्स ओवर यूएसबी और नीचे वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसको भी एनेबल कर देना है। करने के बाद अभी चलना है अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। अगेन कंप्यूटर स्क्रीन पे जाने के बाद यहाँ पे आना है इस फोल्डर के अंदर आके यहाँ पे सिंपली आपको सीएमडी प्रेस करना है। सीएमडी प्रेस करते ये कमांड प्रॉम्प्ट जो है ये ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद आपको कुछ यहाँ पे कमांड लाइन टाइप करना है। सबसे पहले टाइप करना है A D B
A D B space device devices type करना है। मैं आपको ये कमांड लाइन आपको दिखा भी दूंगा। तो देखिए यहाँ पे एक डिवाइस कनेक्ट हो गया है, यहाँ पे दिख रहा है, देखिए ये डिवाइस है, मतलब मेरा फ़ोन है। अभी दूसरा यहाँ पे कमांड लाइन आपको टाइप करना होगा। सबसे पहले टाइप करेंगे यहाँ पे A D B, A D B, आ, उसके बाद space shell, A D B space shell, उसके बाद स्पेस पी एम, उसके बाद स्पेस अनइंस्टॉल, उसके बाद स्पेस देके दो बार डैश डैश देके यूज़र, उसके बाद स्पेस देके ज़ीरो, उसके बाद स्पेस देके कॉम, उसके बाद डॉट लगा के oppo, उसके बाद डॉट लगा के SOS। तो दोस्तों ये oppo एंड Realme का सभी फ़ोन में ऑलमोस्ट काम करता है, मैंने कई फ़ोन में किया हुआ है। तो इस लाइन को आप हूबहू कॉपी कर सकते हो अगर आपके oppo और रियलमी के फ़ोन है। अगर इनकेस आपके कोई दूसरा ब्रांड के फ़ोन है तो आपको इसका पैकेज नेम चेंज करना पड़ेगा, वहाँ पे ब्रांड नेम आप चेंज कर सकते हो। oppo का जगह में अगर आपके वीवो है तो आप वीवो टाइप कर सकते हो, दूसरा कुछ है तो दूसरा टाइप कर सकते हो। उसके बाद जैसे एंटर प्रेस करेंगे दोस्तों तो देखिए यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया सक्सेस, मतलब ये जो पैकेज आपको अपडेट के ज़रिए भेजा गया है जिसकी वजह से इस तरीके का प्रॉब्लम हो रहा है, वो पैकेज आपके फ़ोन से हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो वही मैंने किया। इस लाइन को टाइप करने के बाद जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे सक्सेस इस तरीके से दिख जाएगा। अगर सक्सेस यहाँ पे दिख गया तो आपको मैं एश्योर करता हूँ हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम दोबारा आएगी नहीं। और अगर आप दोबारा फिर से वो सेटिंग में जाके Emergency call वाला ऑप्शन वहाँ पे देखेंगे तो वहाँ पे जो भी नंबर 112 या फिर 11 जो भी नंबर था पहले वो वहाँ से डिलीट हो चुका है और वो ऑप्शन भी आगे ओपन नहीं होगा। इस तरीके से इसको ठीक किया जा सकता है, मैंने किया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को Subscribe कीजिए। कोई सवाल सुझाव क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। Thank you very much.